केंद्र सरकार और हमीरपुर सांसद अनुराग ठाकुर को घेरने के लिए प्रदेश युवा कांग्रेस ने कमर कस ली है। इसी कड़ी में 12 मार्च को हमीरपुर के गांधी चौक पर विशाल धरना प्रदर्शन केंद्र सरकार के खिलाफ किया जाएगा, जिसमें युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमरेन्द्र सिंह राजा बडिंग शिरकत करेंगे। हमीरपुर के सर्किट हाउस में आयोजित पत्रकार वार्ता में प्रदेश युवा कांग्रेस प्रवक्ता अभिषेक राणा ने कहा कि धरना प्रदर्शन में केंद्र सरकार से जवाब मांगा जाएगा।
युवा कांग्रेस 12 तारीख को सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ प्रदर्शन करेगी हमीरपुर में गांधी चौक पर, जिसमें हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग जी वहाँ पर आएँगे मुख्य अतिथि के तौर पर। और 12 तारीख के बाद हम पूरे संसदीय क्षेत्र में जाएँगे, लोगों को जागरूक करेंगे और जो भारतीय जनता पार्टी जो कि जुमलों की पार्टी है, जुमला खेल रहे हैं, लोगों को गुमराह कर रहे हैं और और लोगों को गलत सूचनाएँ दे रहे हैं कि हमने बहुत विकास किया, सरकार ने बहुत विकास किया, लोगों को जाके जागरूक करेंगे और उनके बताएँगे कि अभी तक भारतीय जनता पार्टी ने कोई विकास नहीं किया है और विकास के नाम पर ये हम उन्हें चिट्ठियाँ दिखाएँगे जो आरटीआई के माध्यम से हमें पता लग रहा है कि अभी तक एक रुपये भी एमपी फंड से लोगों के बीच में नहीं पहुँच पा रहा है।
अभिषेक राणा ने सांसद अनुराग ठाकुर पर आरोप लगाया है कि सांसद अनुराग ठाकुर ने एक भी पैसा आदर्श ग्राम योजना के तहत अणु कला पंचायत में नहीं लगाया है, जिसका आरटीआई से खुलासा हुआ है। अभिषेक राणा ने कहा कि जो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट में झूठा हल्फनामा दे सकता है, वो जनता से कितना बड़ा झूठ बोल सकते हैं। अनुराग ठाकुर बताएँ कि हमीरपुर संसदीय क्षेत्र में कौन सा बड़ा काम किया है। अभिषेक ने कहा कि भाजपा कार्यकर्ता परेशान हैं कि अपने सांसद के लिए किस मुँह से वोट मांगेंगे। राणा ने कहा कि राणा ने कहा कि अनुराग ठाकुर इस सभी नाकामियों के लिए जनता से माफ़ी मांगे।
सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत अनुराग ठाकुर जी ने दो गाँव गोद लिए हैं। तो पीछे उन्होंने कई बार प्रचार किया कि हमने आदर्श गाँव बनाए हैं, इसमें लाखों रुपए खर्च किए गए हैं अखबार के माध्यम से, टीवी के माध्यम से और उनके जो लोग हैं उनके कार्यकर्ताओं के माध्यम से। आज आरटीआई से एक खुलासा होता है कि जिला हमीरपुर के अंदर जो अणुकला पंचायत है उसमें अभी तक एक रुपये भी अनुराग ठाकुर जी ने अपने एमपी फंड से सैंक्शन नहीं किए हैं। ये आरटीआई के माध्यम से पता लग रहा है और ये लेटेस्ट बात है। अभी जितना वो क्लेम कर रहे हैं इसका मतलब वो झूठ है। जो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट में झूठा हल्फनामा दे सकता है फिर बाद में माफी मांग रहे हैं, उसी तरीके से आज यहाँ के लोगों को भी गुमराह किया जा रहा है। तो मुझे लगता है कि अनुराग ठाकुर जी को माफी मांगनी चाहिए। और इसी प्रकार से जो दूसरा गाँव है देला गाँव, उसमें भी अभी तक कोई पैसा खर्च नहीं किया गया है। और साथ ही साथ जो रेल लाइन की बात वो इतने लंबे समय से करते आ रहे हैं, जिस मुद्दे पे उन्होंने चुनाव लड़ा और लोगों ने उन्हें वोट डाला, आज मुझे लगता है कि वो भी उनको लोगों को सच बता देना चाहिए कि अभी तक कोई भी पैसा सैंक्शन नहीं हुआ है, लोगों तक नहीं पहुँचा है। और आप ये देखिए कि जो रेल लाइन की बात कर रहे हैं, विकास की बात कर रहे हैं, वो अभी तक सब कुछ झूठ साबित हो रहा है। इस आरटीआई के माध्यम से सिर्फ एक छोटा सा खुलासा है कि अनु पंचायत अभी तक कोई काम नहीं हुआ है। अभी बाकी और भी खुलासे किए जाएँगे कि अभी तक जो हमारे माननीय सम्मानीय सांसद जी हैं, उन्होंने लोगों से कितना झूठ बोला है, लोगों को, यहाँ की जनता को, संसदीय क्षेत्र की जनता को कितना गुमराह किया है।
अभिषेक राणा ने कहा कि सांसद अनुराग ठाकुर का आदर्श सांसद ग्राम योजना व हमीरपुर ऊना रेल प्रोजेक्ट एक जुमला साबित हुआ है। उन्होंने कहा कि आरटीआई से मिली जानकारी के अनुसार सांसद अनुराग ठाकुर ने आदर्श ग्राम योजना के तहत लिए गए गाँव को अब तक कोई भी फंड नहीं आया है।